वहें प्याज की बड़ी हुई कीमतों को लेकर सरकार का बड़ा फैसला आया है तो प्याज के निर्याद पर तकाल प्रभाव से रोक लगा दी गई है। जिसके कारण प्याज में के सभी किस्मों के निराद पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी गई है। 24 सितंबर को केंद्री खादमंत्री रामिलास पास्ता ने का था कि सरकार प्याज की खीमितों में कमी लाने की पूरी कोशिश कर रही है। फिलाल इसका 50,000 टन का बफल स्टॉक मौझूद है जिसे मंधियों में आवक को बढ़ावत दिया जाएगा वाईन देश के कई शहरों में प्याज का फुटकर भाव सतर से असी रुपए प्रती किलो तक पहुच गया है। ऐसे में केंदु सरकार प्याज विया पारियों के लिए भंडार की सीमा तैक करने पर विचार कर रही है। बढ़ा फैसला सामने आए है। प्यास के निर्याद पर ततकाल प्रभाव से रोक लगाएगी है। क्या कुछ अपडेट है फिलाल आपके पास। जैसे कि हम सब को बता है कि प्यास की दिन पर दिन रेट भरती जा रही है। उसी से हमने बात करा हम अभी मौजूद हैं सबजी मंडी में यहां के दुकानदरों से बात करा है। के आम इंसान को तो दिक्कत होई रही है फ्यास खरीदने में लेकिन उनका काफी नुक्सान हो रहा है क्योंकि प्यास महिंगी होने से लोग प्यास बहुत कम खरीद रहे है। बिल्कुल कि इन सरकारने प्यास पर निर्यात जिस तरह से देखा जाए कि रोक लगाई गई है निर्यात पर रोक लगाई गई है लेकिन इन सब के बीच अगर हम प्यास की बात करें तो लगातार एक दो महीने पहले कि अगर हम बात करें तो प्यास लगबक 30-40 रुपए किलो बिक रहा था और अब करें लोगा आज जो प्यास को लेकर उनके दामों को लेकर कम किया था अगर अभी इस वक्ता मंडी में खडिया तो बहां के दुकांदारों से आप बात करके जरण बताईए कि वहाँ पर केज्रिवाल के इस पैस्किकि बाद क्या कुछ असर देखने को बिला है तो क्योंकि भी आप केजरी वाल के बाद के सरकार भी इसमें अक्शन में आ गई है आगा कि जी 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 प्यास की कीमेत हैं उसपे आप क्या आसर पड़ रहे हैं हमें तो बहुत देखके थो कि कर आप खराब भी आती है थोड़ी कम तो करा चाहिए जिए सब्सक्राइब खरी दें एक के लोग खरीता जान रही सुग्राम लेता है दूसरे लोगों से कि उनका के कहना है प्यास की जो दाम बड़े हैं उनसे उने क्या दिकत हो रहे है अध्यों लोग लेना है एक किलो लेत तो डाई सुर्ण लेत आदी किलो लेत आप निसकान बहुत हो रहा है लोग कम लेते हैं अगर बेचने पर बात की जाए तो क्या कुछ उन पर असर देखने को मिला है अभी इंसे बात करेंगे जो केंजरी वाल सरकार ने जो नया नियम लाएं लेकर आएं तो मतलब कम करा चाहिए कि 15-20 रूपर ये किलो बेखेगी मिलेगे ना तो हम 25 रूपर ये किलो बैचेंगे तो कस्टुमर दो किलो खरी तो पांच किलो खरी देंगे तो हमारा धंदा भी हाँ और जो हम खरी देंगे तो दो रूपर हमें को भी चाहिए तो फाद अभी हम मिलेगा ना ठीजे जी अनिशा बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुनने के लिए तो प्याज के दाम को लेकर केंदर सरकार का बड़ा फैसला किया है लगातार प्याज के दाम एक-दो महीने पहले की बात की जाए तो 30-40 रुपर मिल रहे थे लेकिन आप प्याज के दाम दिन प्रते दिन बढ़ते जा रहे हैं 70-80 रुपर के लोग हर शहर या हर प्रदेश की बात की जाए तो दाम बढ़े ही है